Hello dear students, you are welcome to my YouTube channel Rashid Anjum sir junior foundation. बेटा आज हम लोग पढ़ने वाले हैं multiplication of integers. Integers को कैसे मल्टीप्लाई करना है, कैसे उसका प्रोडक्ट निकालना है, इन सब चीज़ों को बहुत अच्छे से देखने वाले हैं, ठीक है। अब इससे पहले हमने बेटा क्या बताया था तुम्हें कि integers को कैसे ऐड करते हैं और integers को कैसे सब्ट्रैक्ट करते हैं, बट यहाँ पे हम लोग देखने वाले हैं कि integers को कैसे मल्टीप्लाई करते हैं। तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा तुम्हारे लिए, ध्यान दे करके समझना और पढ़ना। देखो integers को मल्टीप्लाई करने से पहले तुम्हें कुछ चीज़ों को जानना पड़ेगा, जैसे कि प्लस वाले integers को मल्टीप्लाई करते हैं प्लस वाले इंटीजर्स से, तो फाइनल जो प्रोडक्ट आता है वो प्लस में ही आता है, ठीक है। अच्छा, यानी कि आप ऐसे याद रखेंगे कि प्लस प्लस प्लस, ठीक है। अगर हम माइनस वाले integers को मल्टीप्लाई कर देते हैं माइनस वाले इंटीजर से, यानी दो निगेटिव integers को मल्टीप्लाई करते हैं, तो जो रिजल्ट है वो भी बेटा प्लस ही आता है, ठीक है, पॉजिटिव ही रिजल्ट आता है। Then तुम्हें याद रखना पड़ेगा माइनस माइनस प्लस, ठीक है। देखो दोनों को कैसे याद रखोगे, प्लस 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 और माइनस माइनस प्लस। अच्छा ठीक है, अगर सर एक पॉजिटिव रहा और एक निगेटिव रहा और इस दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, then जो रिजल्ट आएगा वो बेटा निगेटिव आएगा, प्लस माइनस माइनस। अच्छा, इधर अगर पहला वाला निगेटिव रहा एंड बाद वाला पॉजिटिव रहा, तब भी तो बात वही हुआ ना कि एक पॉजिटिव और एक निगेटिव। तो बेटा जब एक पॉजिटिव और एक निगेटिव हो जाए, then तुम्हारा जो रिजल्ट है वो क्या आने वाला है प्रोडक्ट, तो वो निगेटिव आने वाला है। यानी कि अगर आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, क्या ध्यान देना है कि अगर सेम साइन होगा then आपका जो प्रोडक्ट होगा ना वो पॉजिटिव आएगा। जैसे प्लस प्लस है तो प्लस ही आ रहा है, माइनस माइनस सेम साइन है then positive ही आ रहा है, और अगर डिफरेंट साइन है then result क्या होगा, निगेटिव होगा। बट इसको तुम याद कैसे रखोगे कि प्लस प्लस प्लस, बेटा यहाँ पे देखो plus plus plus, minus minus plus, plus minus minus, minus plus minus, इस तरीके से तुम्हें याद रखने से क्या है ना कि क्वेश्चंस तुम्हें बहुत इजीली सॉल्व हो जाएंगे। जैसे देखो हम कुछ क्वेश्चंस को ले लेते हैं एग्जाम्पल के तौर पे कि हमने फोर को मल्टीप्लाई किया बेटा, किससे मल्टीप्लाई किया, तो माइनस एट से मल्टीप्लाई कर दिया। अब यहाँ पे तुम ध्यान देना ये पॉजिटिव इंटीजर है फोर और ये एट निगेटिव माइनस एट है। अब इन दोनों का हम प्रोडक्ट निकालना चाह रहे हैं, यानी मल्टीप्लाई करना चाह रहे हैं, तो आपको क्या करना है ना कि दोनों को मल्टीप्लाई करना है। पहले साइन भूल जाओ, विदाउट साइन का तुम मल्टीप्लाई कर लो। फोर को जब एट से बेटा मल्टीप्लाई करोगे then तुम्हें कितना मिलने को है, थर्टी टू मिलने को है, ठीक है, थर्टी टू लिख लो। अब देखो तुमने यहाँ पे क्या कर रखा है, एक पॉजिटिव है और दूसरा निगेटिव है, एग्जैक्टली ये वाला नहीं, ये एक पॉजिटिव है और एक निगेटिव है, तो प्लस माइनस रिजल्ट क्या आएगा, माइनस आएगा। तो तुमने ये याद रखा है कि प्लस माइनस माइनस, तो यहाँ पे क्या कर दोगे, माइनस कर दोगे, तो माइनस थर्टी टू हो गया तुम्हारा आंसर। अच्छा सपोज that कि हमने ले लिया बेटा माइनस थ्री को मल्टीप्लाई कर दिया माइनस फोर से, ठीक है। अब तुम्हें रिजल्ट बताना है, तो अभी माइनस प्लस को भूल जाओ, थ्री को जब फोर से मल्टीप्लाई करोगे देन बेटा कितना आएगा, कितना आएगा तुम्हारा, तो ट्वेल्व आएगा, तो तुम ट्वेल्व लिख लो। अच्छा देखो माइनस और माइनस दो निगेटिव है, सेम साइन है, यानी कि वो क्या होगा, पॉजिटिव आएगा, यानी माइनस माइनस प्लस, यहाँ तुमने याद कर रखा है माइनस माइनस प्लस, इसीलिए प्लस लिखो या ना लिखो बात बराबर है, तो लिखा नहीं करते बेटा, शुरुआत में अगर लिखने की जरूरत हो प्लस माइनस देन छोड़ देते हैं। अच्छा एक और क्वेश्चन लेते हैं, सपोज दैट के नाइन इंटू थ्री हुआ, तो नाइन इंटू थ्री कितना होगा बेटा, ट्वेंटी सेवन होगा, और यहाँ पे देखो दोनों पॉजिटिव है तो प्लस प्लस है, देन हमारा रिजल्ट क्या होगा, प्लस में ही होगा। तो तुमने ये सीख लिया कि कैसे अगर पॉजिटिव पॉजिटिव प्लस प्लस ही होते हैं तो हम प्लस करते हैं, माइनस माइनस होते हैं तो प्लस करते हैं, प्लस माइनस माइनस और माइनस प्लस माइनस, इसको याद रखोगे देन कोई भी बन जाएगा, ठीक है। अच्छा यहाँ से फाइनल रिजल्ट तुमने क्या निकाला बेटा, ये निकाला कि अगर सर दोनों पॉजिटिव है तो ए और इंटू बी को मल्टीप्लाई करेंगे देन हमारा रिजल्ट क्या आ जाएगा, ए बी आ जाएगा। अच्छा दोनों अगर नेगेटिव है, माइनस ए को अगर मल्टीप्लाई किया जाए माइनस बी से, तब भी हमारा जो रिजल्ट है ए को बी से कर लोगे मल्टीप्लाई तो ए बी आएगा और माइनस माइनस प्लस आएगा। अच्छा एक अगर नेगेटिव है बेटा और दूसरा तुम्हारा पॉजिटिव है और इसको मल्टीप्लाई कर रहे हो देन तुम्हारा क्या आएगा, ए और बी यहाँ पे रहना चाहिए ना, हाँ एग्जैक्टली यहाँ बी से मल्टीप्लाई कर रहे हो देन ए बी हो जाएगा, लेकिन साइन क्या होगा, तो माइनस प्लस माइनस होगा। अच्छा अगर यहाँ पे बेटा पॉजिटिव ए को मल्टीप्लाई करना है माइनस बी से, देन ए को बी से मल्टीप्लाई कर लेना, ए बी हो जाएगा, और प्लस माइनस एग्जैक्टली क्या होने को है, तो माइनस होने को। तो ये बात क्लियर हो गया। तो यही बातों को आपको ध्यान में रखना है, देन कोई भी प्रोडक्ट तुम निकाल लोगे तुम्हारे लिए बहुत ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, ठीक है। तो इसी पे बेस्ड तुम्हारे एक एक्सरसाइज के ट्राई दीज हैं, उसको हम लोग कर लेते हैं। देखो ये वाली जो ट्राई दीज है ना एग्जैक्टली उसी पे बेस्ड है, तो हम लोग इसको करते हैं। जैसे उसने कहा कि फर्स्ट नंबर बेटा, फर्स्ट नंबर क्वेश्चन का सॉल्यूशन कर लो कि सिक्स को मल्टीप्लाई करना है माइनस नाइनटीन से, तो पहले हमें क्या है ना कि भूल जाना है कि माइनस और प्लस क्या है, उसको हमको ध्यान में ही नहीं रखना है। केवल नाइनटीन को आप सिक्स से मल्टीप्लाई कर दो, देन नाइनटीन को सिक्स से आप मल्टीप्लाई करोगे देन कितना हो जाएगा आ, बेटा वन हंड्रेड फोर्टीन, ठीक है। तो आप सिक्स को नाइनटीन से मल्टीप्लाई कर लिए तो नाइनटीन सिक्स वन हंड्रेड फोर्टीन। अब यहाँ प्लस माइनस है तो एग्जैक्टली यहाँ पे माइनस का साइन दे दोगे, बस आ गया पहला का आंसर। अगर तुम इसको सेकंड वाले को सॉल्व करना चाहते हो तो देन कितना है, तो ट्वेल्व इंटू माइनस में थर्टी टू है। तो तुम इसको क्या करना है ना कि प्लस माइनस भूल जाओ, कहीं पे रफ में थर्टी टू को ट्वेल्व से बेटा मल्टीप्लाई कर लो, ये मल्टीप्लाई करना आता है ना, ट्वेल्व यहाँ पे देखो थर्टी टू टू ज़ा सिक्सटी फोर हो जाएगा, या फिर यूं कर लो टू टू ज़ा फोर और टू थ्री ज़ा सिक्स और थर्टी टू वन ज़ा थर्टी टू होगा। और आपको क्या करना है, इसको ऐड कर देना है, सिक्स टू एट होगा और ये थ्री होगा, यानी थ्री एटी फोर आ गया एग्जैक्टली। तो यहाँ पे हम लिख देंगे थ्री एटी फोर, और थ्री एटी फोर लिखने के बाद में देखो एक प्लस है और एक माइनस है, तो एग्जैक्टली आंसर माइनस में हो जाएगा। अच्छा प्लस माइनस माइनस होता है। अब थर्ड नंबर क्वेश्चन क्या है, कि सेवन को मुझे मल्टीप्लाई करना है माइनस ट्वेंटी टू से, तो आप क्या करो कि, अ, ट्वेंटी टू से सेवन को मल्टीप्लाई कर दो, तो ट्वेंटी टू से सेवन को मल्टीप्लाई करोगे तो बेटा वन फिफ्टी फोर आएगा, तुम मल्टीप्लाई करके देख लेना, और प्लस और माइनस है तो आंसर में क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस। इसको मैं हटा देता हूँ, ठीक है, क्योंकि ये आपको रफ में करना था। तो एग्जैक्टली इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं कि अगर दो इंटीजर्स दिए हुए हैं मल्टीप्लाई करने, देन उसका साइन क्या होगा, तो साइन में कंफ्यूजन नहीं है। आपने क्या किया हुआ है ना कि इन बातों को बहुत अच्छे से ध्यान में रखा हुआ है, रटा हुआ है, देन करने में कोई दिक्कतें नहीं होंगी, ठीक है। तो इतनी सारी चीजें करने के बाद अगर मान लेते हैं कि यहाँ पे दो ही इंटीजर्स हैं, तुम्हारे दिमाग में आएगा सर दो से ज्यादा होगा देन हमें क्या करना पड़ेगा, तो जब दो से ज्यादा होगा ना तो यहाँ पे आप देखो एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, जब दो से ज्यादा होगा देन हमें क्या करना है। सपोज दैट के हमने ले लिया माइनस फोर को मल्टीप्लाई करना है माइनस थ्री से और इसको भी हमें मल्टीप्लाई करना है माइनस टू से, देन इसे हम सॉल्व कैसे करेंगे, तो सॉल्व करने का तरीका समझो। पहले दोनों को मल्टीप्लाई कर लो बेटा, पहले दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व आएगा। अच्छा ये माइनस माइनस प्लस होगा, यानी कि प्लस में ट्वेल्व आएगा, और जो बाकी के लास्ट है उसको लिख लो, ठीक है, लिख लिए। अच्छा अब इस दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर होगा, और ट्वेंटी फोर में एक प्लस है और एक माइनस है तो प्लस माइनस माइनस ट्वेंटी फोर, तो एग्जैक्टली आंसर आ गया। तो तुम्हें कोई टेंशन नहीं है, इस तरीके से तुम करते चलोगे देन तुम्हारा वो सॉल्व होता हुआ चला जाएगा। कोई स्टूडेंट इसको बेटा एग्जैक्टली ऐसे भी सॉल्व कर सकता था, कोई दिक्कत नहीं था कि वो ऐसे कर लेता फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, एग्जैक्टली वो ट्वेंटी फोर लिख लेता और क्या करता ना ये देखो माइनस माइनस बेटा क्या होता है, तो माइनस माइनस प्लस होता है, ठीक है। इस दोनों को करने से हमें रिजल्ट क्या मिला, प्लस। अब ये जो प्लस मिला तो प्लस माइनस क्या हो जाएगा बेटा, माइनस, इसीलिए हमने यहाँ पे क्या कर दिया, माइनस कर दिया। क्लियर हो गया, तो ये हो जाएगा माइनस ट्वेंटी फोर। तो आपको ऐसे भी देख सकते हैं और इसका भी जो और भी तरीका है उसको मैं बताऊंगा। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा माइनस ट्वेंटी फोर। तो एग्जैक्टली आप एक साथ भी कर सकते हैं। अब यहाँ से कुछ स्पेशल केस हैं और उस स्पेशल केस को मुझे बताना है, तो चलो हम लोग चलते हैं उस स्पेशल केस पे। बेटा एग्जैक्टली ये एक ऐसा स्पेशल केस है जिसको समझना बहुत जरूरी है, तो यहाँ पे समझना। हम क्या करते हैं कि माइनस वन को यहाँ पे एक बार और एक बार, दो बार मैंने मल्टीप्लाई किया, तो जब मैंने टू टाइम्स मल्टीप्लाई किया तो वन को चाहे जितनी भी मल्टीप्लाई कर दो, फाइनल तो वन ही आने को है। अब देखो माइनस माइनस क्या हो जाएगा बेटा, ये भी निगेटिव है और ये भी निगेटिव है, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। यानी तुमने पहला में ये देख लिया कि अगर सर माइनस को माइनस से मल्टीप्लाई करते हैं देन प्लस आ जाएगा। अगर टू टाइम्स तुमने मल्टीप्लाई किया बेटा, कितने टाइम्स तुमने मल्टीप्लाई किया, टू टाइम्स मल्टीप्लाई किया, देन तुम्हारा रिजल्ट पॉजिटिव आ गया। अच्छा चलो इसमें माइनस वन एक बार, दो बार, तीन बार, वन को चाहे जितनी भी टाइम्स मल्टीप्लाई करो देन वन ही आएगा। देखो यहाँ पे माइनस माइनस क्या होगा बेटा, प्लस, और फिर प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस, इसीलिए रिजल्ट में क्या हो गया, माइनस हो गया। तो एग्जैक्टली यहाँ पे आपने क्या देखा कि अगर थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई किया गया है माइनस को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करने पे क्या रिजल्ट क्या आ गया, निगेटिव आ गया। यहाँ पे देखो one two three four, four times जब मल्टीप्लाई किया गया है देन रिजल्ट क्या आ गया बेटा, पॉजिटिव आ गया। तो यहाँ पे हम क्या लिख देते हैं, फोर टाइम्स। अगर फोर टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे देन रिजल्ट पॉजिटिव आएगा। यहाँ पे देखो one two three four five, ठीक है, तो फाइव टाइम्स अगर मल्टीप्लाई किए तो क्या आ गया, निगेटिव आ गया। तो देन यहाँ पे हम लिखेंगे कि माइनस वाले को अगर फाइव टाइम्स मल्टीप्लाई करते हैं तो जो हमारा प्रोडक्ट है वो क्या आएगा, निगेटिव आएगा। अब यहाँ पे कंक्लूजन निकालने की जरूरत है। इसका मतलब ये हुआ कि टू टाइम्स पे बेटा पॉजिटिव आ रहा है, फोर टाइम्स पे पॉजिटिव आ रहा है, तो अब सिक्स टाइम्स पर भी पॉजिटिव आएगा। इसका मीनिंग ये हो गया कि इवन टाइम्स में मेरा पॉजिटिव आंसर आएगा, ठीक है। तो अब ये देखो टू वाला और फोर वाला ये बेटा इवन था, जब इवन टाइम्स होंगे, इवन टाइम्स अगर आपका माइनस होगा तो जो रिजल्ट होगा, जो प्रोडक्ट होगा बेटा, जो प्रोडक्ट निकालोगे फाइनल आंसर वो कैसा हो जाएगा बेटा, पॉजिटिव हो जाएगा। अच्छा यहाँ पे अब देखना, इसको ध्यान देना कि ये वाला थ्री टाइम्स है और ये वाला कितना है बेटा, फाइव टाइम्स है। अगर थ्री और फाइव यानी ऑड टाइम्स हो गया, ऑड टाइम्स अगर होगा, क्या होगा ऑड टाइम्स, तो माइनस अगर ऑड टाइम्स में आएंगे देन जो तुम्हारा प्रोडक्ट है वो प्रोडक्ट क्या हो जाएगा बेटा, तो आंसर माइनस में हो जाएगा। यानी ऑड टाइम्स, ऑड टाइम्स यानी कि थ्री टाइम्स आ गया, फाइव टाइम्स आ गया, सेवन टाइम्स अगर माइनस है तो देन हम क्या करेंगे कि आंसर में माइनस लिखेंगे। ये बात और क्लियर तब होगा जब देखो हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं और वो एग्जाम्पल कुछ यूं रहा कि माइनस वन को बेटा हम मल्टीप्लाई करते जा रहे हैं माइनस वन को, और कितनी बार माइनस वन को मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो एग्जैक्टली हमने ले लिया बेटा फोर्टी नाइन टाइम्स। यहाँ पे फोर्टी नाइन टाइम्स हम माइनस वन को मल्टीप्लाई कर रहे हैं, देन जो रिजल्ट होगा वो निगेटिव होगा या पॉजिटिव होगा तुम्हें बताना है। तो तुम कहोगे अच्छा सर माइनस फोर्टी नाइन टाइम्स आया है और ये फोर्टी नाइन तो सर ऑड होता है, तो जब ऑड होता है तो ऑड टाइम्स माइनस है, इसका मतलब कि रिजल्ट क्या होगा बेटा, रिजल्ट आपका निगेटिव हो जाएगा। तो जो integers आएंगे, प्रोडक्ट आएंगे, वो क्या आ जाएंगे, निगेटिव में आएंगे। देन तुम लिख सकते हो कि यहाँ पे सर माइनस वन ही आंसर होगा। वन को चाहे आप फोर्टी नाइन टाइम्स मल्टीप्लाई करो या हंड्रेड टाइम्स करो, वन तो वन ही आने को है, बट माइनस देखना है कि माइनस ऑड टाइम्स आ रहा है तो देन माइनस आंसर कर देंगे, अगर माइनस वाले इवन टाइम्स आएंगे देन प्लस में आंसर कर देंगे। अच्छा एक एग्जाम्पल लेते हैं हम नेक्स्ट एग्जाम्पल, और वो ये है कि माइनस वन को अब बेटा मल्टीप्लाई कर रहे हैं और कितने टाइम्स मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो ध्यान से देखना, माइनस वन को मल्टीप्लाई कर रहा हूं मैं, अब कितने टाइम्स कर रहा हूं, थर्टी टाइम्स कर लिया, मान लो कि मैंने थर्टी टाइम्स यहाँ पे आया है। तो बेटा वन को आप थर्टी टाइम्स मल्टीप्लाई करोगे तो वन ही आएगा, लेकिन माइनस कितनी बार आया है, तो माइनस थर्टी टाइम्स आया है, और ये जो थर्टी है ना बेटा ये इवन है, और इवन होने की वजह से रिजल्ट हमारा क्या हो जाएगा, तो रिजल्ट मेरा पॉजिटिव हो जाएगा। तो यहाँ पे प्लस वन लिखो या ना लिखो बात तो बराबर है, बात तो क्लियर है। तो आपको नोट्स में क्या करना है ना, नोट्स में एग्जैक्टली इन बातों को नहीं लिखना है, इन सारी चीजों को नहीं लिखना है, आपको ये वाला लिखना है, ये वाली लाइन लिखनी है, ये वाली लाइन लिखनी है, एंड इन, इन चीजों को तुम्हें लिख लेना है। चलो इसी पे बेस्ड एक क्वेश्चन कर लेते हैं, देन और अच्छे से क्लियर होगा। सपोज दैट के हमने दे दिया बेटा माइनस वन को मल्टीप्लाई करो माइनस टू से, नहीं माइनस टू नहीं लो, माइनस वन को मल्टीप्लाई करो टू से, फिर इसको मल्टीप्लाई करो माइनस थ्री से, फिर फोर से मल्टीप्लाई करो, फिर इसको माइनस फाइव से मल्टीप्लाई करो, और जो फाइनल रिजल्ट आने वाला है वो क्या आएगा, तो समझना वन को टू से, अभी प्लस माइनस पे ध्यान मत दो, वन को टू से करोगे तो टू वन जा टू, ठीक है, टू थ्री जा सिक्स, और सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, और ट्वेंटी फोर फाइव जा वन ट्वेंटी। एग्जैक्टली जो तुम्हें आएगा यहाँ पे रिजल्ट यानी प्रोडक्ट आएगा वो वन ट्वेंटी आएगा। फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव फोर जा ट्वेंटी, ट्वेंटी थ्री जा सिक्सटी, सिक्सटी टू जा वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी वन जा one twenty exactly. But sign क्या होगा, तो माइनस काउंट करो, माइनस एक बार आया है, दूसरी बार यहाँ पे आया है, तीसरी बार यहाँ पे आया है, यानी कि वो थ्री टाइम्स माइनस आए हैं, तो थ्री तो बेटा ऑड होता है, तो जब ऑड होता है तो रिजल्ट में क्या हो जाएगा, रिजल्ट में माइनस हो जाएगा। एग्जैक्टली तीन बार माइनस आया इसीलिए मैंने माइनस दे दिया। अगर चार बार माइनस आया हुआ होता देन हमारा वो फोर जो है वो इवन हो जाता और हम माइनस नहीं देते। तो एग्जैक्टली क्लियर हुआ यहाँ पे कैसे करना है। तो यहाँ पे चलो हम फाइनल जो रिजल्ट है उसको लिख देते हैं, ये हो जाएगा माइनस वन हंड्रेड ट्वेंटी। तो तुम क्या समझ लिए कि ऑड टाइम्स आएंगे देन तुम्हें क्या करना है, ऑड टाइम्स में बेटा, ऑड टाइम्स में ऑड टाइम्स अगर माइनस होगा देन जो तुम्हारा प्रोडक्ट होगा वो क्या हो जाएगा, निगेटिव हो जाएगा, ठीक है। और अगर इवन टाइम्स माइनस होगा, ठीक है, इवन टाइम्स अगर माइनस आएगा देन रिजल्ट क्या हो जाएगा, पॉजिटिव होगा, मैंने पीछे भी बताया। तो क्लियर हो गया। चलो इतनी बातें जब तुम्हें क्लियर हो गई तो एक थिंक डिस्कस एंड राइट है उसको हम लोग ले लेते हैं और देखते हैं उसमें क्या कह रहा है। हाँ देखो थिंक डिस्कस एंड राइट में यहाँ पे कह रहा है कि पहला पहले यहाँ पे ध्यान देना, the product minus nine minus five minus six minus three is positive. इसका प्रोडक्ट बेटा पॉजिटिव आ रहा है। आप नाइन फाइव सिक्स थ्री को पहले मल्टीप्लाई करो जो भी यहाँ पे प्रोडक्ट आएगा ना बेटा, वो बोल रहा है कि यहाँ पे पॉजिटिव आ रहा है, इसलिए पॉजिटिव आ रहा है क्योंकि माइनस काउंट करो कितने टाइम्स है, एक बार यहाँ माइनस है, दूसरी और तीसरी और चौथी, यानी चार बार माइनस आया है। अब बेटा फोर क्या होता है, तो फोर तो इवन होता है, तो इसका मतलब कि आंसर हमारा पॉजिटिव होगा। जब इवन में रहे तो देन हमारा आंसर क्या होता है बेटा, पॉजिटिव होता है। चलो अब हमने ये पहला क्वेश्चन देख लिया। अच्छा, उसमें बोल रहा है कि whereas the product minus nine minus five six और माइनस थ्री, देखो सेम चीजें हैं, बट यहाँ पे एक बार माइनस है, दूसरी बार और तीसरी बार, तीन ही बार जब माइनस है तो थ्री तो थ्री तो ऑड होता है ना बेटा, और जब ऑड होता है तो हमारा रिजल्ट कैसा हो जाएगा, तो ऑड में निगेटिव होगा, इसीलिए निगेटिव है। तो यहाँ पे वाई का आंसर तुम्हें पता चल गया कि आखिर ये क्यों हो रहा है एग्जैक्टली। चलो अब यहाँ पे हम सेकंड नंबर क्वेश्चन देखते हैं। What will be the sign, sign क्या होगा ऑफ द प्रोडक्ट, प्रोडक्ट जो निकालेंगे इफ वी मल्टीप्लाई टुगेदर, अगर एक साथ मल्टीप्लाई करते हैं, किसे एक साथ मल्टीप्लाई करते हैं, तो यहाँ पे ध्यान दियो बेटा कि फर्स्ट नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि एट निगेटिव integers हैं एंड थ्री पॉजिटिव integers हैं। इसका मतलब क्या हो गया, यहाँ पे देखना ए नंबर को सॉल्व कर रहे हैं, एट निगेटिव integers हैं तो यहाँ पे एट निगेटिव लिख देंगे बेटा, एट निगेटिव integers, और प्लस में क्या कर रहा है थ्री पॉजिटिव। यहाँ पे बोला है प्रोडक्ट निकालने के लिए ना बेटा, यहाँ पे प्रोडक्ट निकालेंगे, प्रोडक्ट करेंगे किससे, थ्री पॉजिटिव से, तो यहाँ पे थ्री पॉजिटिव से करेंगे। तो बेटा आपको पता होना चाहिए कि जो प्रोडक्ट आएगा उसमें पॉजिटिव से कोई मतलब नहीं रखना है, पॉजिटिव वाला तो पॉजिटिव देता है, केवल और केवल निगेटिव से मतलब रखना है। निगेटिव एट टाइम्स आया है, एट इवन है या ऑड है, एग्जैक्टली इवन है, तो इवन टाइम्स निगेटिव आया है, इसका मतलब ये हो गया कि आंसर हमारा पॉजिटिव होगा। यस क्लियर है, तो यहाँ पे हम लिख देंगे पॉजिटिव, ऐसे करके लिख देंगे पॉजिटिव, ठीक है, जो हमारा प्रोडक्ट होगा वो पॉजिटिव होगा। अच्छा बी नंबर देखो, फाइव निगेटिव integers, यहाँ बेटा कितने सारे निगेटिव integers हैं, तो फाइव निगेटिव integers हैं, इसको हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं किससे, तो फोर पॉजिटिव से कर रहे हैं, तो पॉजिटिव वाले से तो मुझे पता है कि कोई फर्क नहीं पड़ने को है, केवल निगेटिव देखेंगे, निगेटिव फाइव है and five is odd, five odd होता है, इसीलिए आंसर क्या होगा बेटा, निगेटिव हो जाएगा। यहाँ से क्लियर है, तो तुम्हें यहाँ पे लिखना होगा कि इसके जो प्रोडक्ट आएंगे वो आपको बिल्कुल निगेटिव आएगा। तो ये थिंक डिस्कस एंड राइट तुम्हारे लिए बहुत जरूरी था, इसको हमने कवर करा दिया। अब आपको जो है ना प्रॉपर्टीज पढ़ना है, और किसकी प्रॉपर्टीज पढ़नी है, तो आपको बिल्कुल प्रोडक्ट की प्रॉपर्टीज पढ़नी है, यानी कि मल्टीप्लिकेशन की प्रॉपर्टीज पढ़नी है। आपने एडिशन सब्ट्रैक्शन का पढ़ा हुआ है, तो Next Lecture में हम उसी को पढ़ाने वाले हैं। आज की कहानी यहीं तक रखते हैं, फिर मिलते हैं Next Lecture में। ओके बाय, गुड नाइट।